Hello everyone, welcome to mantralaywalebhaiya, welcome to MWB। आज का ये जो वीडियो है ये बेसिकली इस चीज़ पर है कि जब आप एग्ज़ाम हॉल में होंगे, जब आप एग्ज़ाम में डिक्टेशन लिख रहे होंगे तो क्या कुछ बातें हैं जो आपको याद रखनी है। और वैसे तो आप लोग डिक्टेशन लिख ही चुके हैं एग्ज़ाम में, आपका दो बार एग्ज़ाम भी हो चुका है, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है जो मुझे लगा कि बताना ज़रूरी है, तो मैं ये वीडियो उसी चीज़ के ऊपर है। तो ये वीडियो उसी चीज़ के ऊपर है, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं वो आपको बता दी जाएंगी, ठीक है। अगर आप परफेक्ट हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है, वीडियो को स्किप कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन देख लेंगे तो अच्छा रहेगा क्योंकि आपकी कई चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं ड्यूरिंग और एग्ज़ाम टाइम, ठीक है। और आपका स्किल टेस्ट अब बिल्कुल सर पर है, दो चार दिन बचे हुए हैं और ये अब बहुत ज़्यादा प्रेशर लेने की ज़रूरत नहीं है, अब बहुत ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि बहुत ज़्यादा डिक्टेशन लिख लें या जैसे चीज़ें करते चले आए थे आप इतने दिनों से, बस उसी शेड्यूल को लेके चलिए। और एग्ज़ाम जहाँ पर भी आपका सेंटर हो कोशिश करिएगा एक दिन पहले पहुँच जाएँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, और वरना जो सेंटर पे आपकी टाइमिंग है रिपोर्टिंग की उससे प्रॉपर टाइम लेके चलेंगे, हाँ कोई बात नहीं एक दो घंटे पहले भी पहुँच जाएंगे, तो इस तरीके की मेंटेलिटी के साथ चलिए, तो वहाँ पर चीज़ें आपके लिए थोड़ा प्रेशराइज नहीं करेंगी अगर कोई प्रॉब्लम भी होगी, ठीक है। खैर बात करते हैं डिक्टेशन की। तो मेनली जो आज का ये वीडियो है इसमें ये बात करेंगे कि आपका जो डिक्टेशन है एग्ज़ाम रूम में वो आप लिखते टाइम किन किन चीज़ों का ध्यान रखेंगे। तो जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो पहले तो आपको ये याद रखनी है कि जब आप एग्ज़ाम रूम में जाएंगे, एग्ज़ाम हॉल में जाएंगे, तो वहाँ पर जब आपका ट्रायल होगा, ठीक है, ट्रायल के दौरान, ट्रायल का मतलब ये होता है कि आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप बता दीजिए, ठीक है। तो ट्रायल के दौरान जो आपका ट्रायल डिक्टेशन दिया जाएगा एक मिनट का, ठीक है, उसमें क्या होगा कि आप ये देख लीजिए कि आपकी जो सीट है, ठीक है, और जो स्पीकर लगा हुआ है, ठीक है, उसका डिस्टेंस प्रॉपर है, ठीक है, कहीं ऐसा तो नहीं कि बहुत ज़्यादा पास में हो या ऐसा तो नहीं कि बहुत ज़्यादा दूर हो, मतलब आपकी जो सीट है किसी कोने में डाल दी हो, आपको स्पीकर की आवाज़ स्लो आ रही हो, या अगर पास में है तो बहुत ज़्यादा इको कर रहा हो, इस तरीके की चीज़ें अगर हैं तो आप वहाँ जो इन्विजिलेटर्स होंगे उनको आप इन्फॉर्म कर देंगे अगर, तो ईज़िली ये चीज़ें हैंडल हो जाती हैं, ठीक है। तो इसको जरूर देख लीजिएगा, यहाँ पे कंप्रोमाइज़ मत करिएगा कि हाँ चलो कोई बात नहीं, थोड़ी सी कम आवाज़ आ रही है तो क्या हुआ, यहीं पे बैठे रहते हैं, बैठ गए हैं, तो इस तरीके की चीज़ें मत करिएगा। अगर ज़रा भी आपको प्रॉब्लम लगती है तो तुरंत एक्शन लीजिएगा, ठीक है, इस चीज़ पर, वो आपको ईजिली सेटल कर देंगे, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप डिक्टेशन सही से सुनेंगे ही नहीं तो लिखेंगे क्या, ठीक है। तो डिक्टेशन सही से सुनने के लिए आपकी सीट बहुत ज़्यादा सही जगह पर होना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद ये एक दूसरा स्टेप है कि जब ट्रायल आपका स्टार्ट होता है, ठीक है, अब इसमें क्या है कि दो मत हैं, कुछ लोग कहते हैं कि ट्रायल लिखना चाहिए, ठीक है, और कुछ लोग कहते हैं कि ट्रायल नहीं लिखना चाहिए। अब देखिए, ये पर्सनल ओपिनियन है। कुछ लोग कहते हैं लिखना चाहिए तो ठीक है, उनकी भी अपनी कुछ सोच है, उन्होंने कुछ एक्सपीरियंस किए होंगे तो उसके बेसिस पर वो कह रहे होंगे, लेकिन मेरा अगर पर्सनल ओपिनियन की मैं अपनी बात करूँ, ठीक है, तो मेरे हिसाब से तो लिखना चाहिए, ठीक है। अब जो लोग नहीं कहते हैं कि नहीं लिखना चाहिए, I think उनका ओपिनियन ये रहता है कि आपने घर पे दस मिनट की प्रैक्टिस की है, ठीक है, और यहाँ पर आपको दो मिनट एक्स्ट्रा लिखना पड़ेगा तो आपके हाथ में पेन हो सकता है, ठीक है। ऐसा मैंने कहते सुना भी है लोगों को, उसी के बेसिस पे मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। देखिए, एग्ज़ाम एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर ना तो आपको नींद, भूख, प्यास, ये सब चीज़ें आपकी ख़त्म हो जाती हैं, ठीक है। आपने भी देखा होगा कि एग्ज़ाम से पहले अगर आप नहीं सो पाते हैं तब भी आपकी बॉडी में इतनी स्ट्रेंथ होती है कि वो एक दो दिन तक आराम से काम कर सकती है। दो दिन तो नहीं, लेकिन एक दिन आप अगर रात में नहीं भी सो पाए हैं प्रॉपरली तो आपका अगले दिन वो प्रॉपरली काम करती है, ठीक है, बॉडी। तो ये बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता, ये दर्द वर्द कुछ नहीं होता है, ठीक है। ये सिर्फ आपके मेंटल स्ट्रेंथ है आपकी। अगर आप बहुत ज़्यादा वीक सोचते हैं कि हाँ अगर आपने दो मिनट एक्स्ट्रा लिख लिया तो आपका हाथ में दर्द हो जाएगा, तो डेफिनेटली हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें, लेकिन मेरे हिसाब से अगर लिख लेंगे तो क्या होता है कि जो डिक्टेटर की टोन है, ठीक है, और आपकी मसल टोन लिखने की, ठीक है, वो थोड़ा सा मैच कर जाती है। अच्छा, अब यहाँ पे एक चीज़ और, जब आप लिख रहे होंगे ना तो जो डिक्टेटर की टोन है उस पर भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि ये किस तरीके से बोल रहे हैं। लास्ट में जब लाइन ख़त्म कर रहे हैं, वो ट्रायल इसीलिए होता है, सिर्फ सुनिएगा मत कि क्या मैटर क्या बोल रहे हैं। लास्ट के जो वर्ड्स हैं जब लाइन ख़त्म कर रहे हैं तो एक साथ बोल रहे हैं या अलग अलग बोला है वहाँ पर, ठीक है, क्योंकि जब वो मैटर बोलेंगे तो वहाँ पर भी वो मैटर को भी उसी तरीके से डिक्टेट कर रहे होंगे, है ना। तो इस चीज़ों पर ध्यान दीजिएगा बहुत ज़्यादा, और लिख लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा मेरे हिसाब से, बाकी आपकी अपनी मर्जी है, ठीक है। अब आते हैं ओरिजिनल डिक्टेशन पर, ठीक है। तो ओरिजिनल डिक्टेशन जब आपका स्टार्ट होता है, ठीक है, तब होता क्या है, कई बार लोगों से मैंने सुना है कि लोग रिपीट करने लगते हैं मन में, ठीक है। अब रिपीट बिल्कुल भी नहीं करना। आपने रिपीट किया तो आप ये समझ लीजिए आपका स्किल कितना भी अच्छा हो, आप कितनी भी स्पीड पर लिख लेते हो, लेकिन आपके चांसेस हैं कि आपका जो मैटर है वो छूटेगा। स्किल तो आप हो सकता है पास हो जाएँ, लेकिन आपका मैटर छूटेगा कई जगह पर। क्यों, मैं बताता हूँ। देखिए, जब आप मैटर डिक्टेटर ने बोला, ठीक है, उसके बाद आपने मन में रिपीट करना स्टार्ट कर दिया। अब आपके माइंड को दो काम करने पड़ रहे हैं, ठीक है। एक तो पहले वो जो मैटर है उसे सुन रहा है, ठीक है, उसके बाद आप उसे दोहरा भी रहे हैं, फिर आप लिख भी रहे हैं, तो यहाँ पे बहुत सारे प्रोसेस इन्वॉल्व हो गए, ठीक है, जो कि हम लोग नहीं कर सकते, है ना। और स्पेशली जब आप हंड्रेड वर्ड पर मिनट की स्पीड से लिख रहे होंगे एग्जाम में, है ना, तो रिपीट मत करिएगा। आपको क्या लगता है कि रिपीट करेंगे तो अच्छा रहेगा, एक बार मन में बोलते रहेंगे, लिखते रहेंगे चीज़ें, लेकिन आप कुछ देर तक तो कर लेंगे, फिर एक टाइम ऐसा आएगा जब आपको पूरी लाइन छोड़नी पड़ जाएगी वहाँ पर, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप रिपीट करने के चक्कर में मन में बहुत पीछे हो चुके होंगे, फिर आपको यही लगेगा कि चलिए लाइन ही पूरी छोड़ देते हैं, है ना। तो रिपीट बिल्कुल मत करिएगा मन में, जो भी सुनते हैं वो लिखिएगा। अच्छा, एक चीज़ और, डिक्टेशन लिखते टाइम आप जनरल कैटेगरी की चलिए बात करें, ग्रेड सी की, ठीक है। ग्रेड डी में अगर जिनकी स्पीड होगी उनके लिए कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली नहीं है, ठीक है। ग्रेड सी में स्पेशली ये दिक्कत होती है, तो इसी की बताते हैं। तो you are category से फाइव परसेंट की बात करते हैं, ठीक है। देखिए आपको जो पचास गलतियाँ दी गई हैं वो इसीलिए दी गई हैं, ठीक है, कि कोई अगर आपको वर्ड अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, स्पेशली कई बार जैसे मान लीजिए आ गया अचानक से कोई बहुत सा बड़ा सा वर्ड आ गया, आपसे नहीं बन रहा है, तो स्किप कर दीजिए, ठीक है, छोड़ दीजिए उसको, इसीलिए आपको एरर दी गई ना पाँच परसेंट, ठीक है। तो वर्ड्स को बनाने के चक्कर में, लेकिन उसको बनाने के पीछे उसको अपने ईगो पर मत ले लीजिएगा कि ये तो मुझे बनाना ही बनाना है, ठीक है, क्योंकि अगर ईगो पे ले लिया फिर एक वर्ड को आप बनाने के चक्कर में आगे का कम से कम चार पाँच वर्ड छोड़ देंगे, ठीक है। तो इससे अच्छा यही होगा कि आप इस एक वर्ड को छोड़ दें और ये जो चार पाँच वर्ड हैं इन्हें बना लें, तो ज़्यादा बेटर रहेगा, है ना। तो मन में रिपीट मत करना और वर्ड्स को लेकर इगोइस्टिक बहुत ज़्यादा वहाँ पे मत हो जाना कि हाँ मुझे बनाने बनाने सब कुछ लिखना ही है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट लिखना ही है, ये सोच के मत रहना, हाँ लेकिन जितना अच्छा हो सकता है उतना तो करना ही है, ठीक है। बाकी आपकी थीम से बहुत कुछ समझ में आता है, थीम, ठीक है। और देखो इतनी भी हल्की मेमोरी नहीं होती है किसी की भी, ठीक है। आप मैटर लिखते हो तो कई बार आपने देखा होगा कि मैटर जब आप पढ़ने जाते हो, ठीक है, तो मैटर आप उठाने लगते हो, आपको समझ में आने लगता है कि हाँ यार यहाँ पे ये चीज़ थी, क्योंकि मेमोरी ने जो चीज़ दस मिनट पहले पूरा इतना ध्यान से, आप भी देखिएगा कभी इस चीज़ पर गौर करिएगा कि आप जब एग्ज़ाम में डिक्टेशन लिख रहे होते हैं तब आप फोकस्ड कितना होते हैं, ठीक है। तो उस टाइम जब आपने इतने फोकस के साथ जो चीज़ दस मिनट तक कंटिन्यूसली सुनी है तो आप एकदम से भूल जाएंगे, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो आपकी मेमोरी पूरी हेल्प करती है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। कई बार ऐसा होगा कि वर्ड ना बन रहा हो तो जगह ही छोड़ देना, क्योंकि जब आप बाद में पढ़ रहे होते हैं, या पहला लेटर लिख देना, ठीक है। जैसे मैं तो ऐसा करता हूँ कि जैसे मान लीजिए आगंतुक आ गया, suppose this is just for example, ये सिर्फ एग्जाम्पल के लिए है। जैसे मान लीजिए आगंतुक आ गया एकदम से और मुझसे आउटलाइन नहीं बन रही है, तो मैं क्या करूँगा, ए लिख दूंगा, ए जी लिख दूंगा आगंतुक के लिए, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें मैं कर लेता हूँ। अब आपको ए जी लिखने में तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो ऐसी राइटिंग में लिखो कि सिर्फ आपको समझ में आए इतनी स्पीड में, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें भी हेल्प करती हैं एग्ज़ाम में, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है कि पेन को टाइटली मत पकड़िएगा, ठीक है, चाहे आप पेन से लिखते हो पेंसिल से लिखते हो, टाइटली मत पकड़िएगा। कई बार क्या होता है कि आउटलाइन बहुत ज़्यादा अच्छी बनाने के चक्कर में हम लोग क्या करते हैं कि बहुत अच्छी आउटलाइन बनेगी तो पढ़ते टाइम बहुत आसानी रहेगी, तो पेन को बहुत ज़्यादा टाइटली पकड़ लेते हैं पेंसिल को, तो ये चीज़ मत करिएगा। जैसे नॉर्मल आप एकदम घर पे डिक्टेशन लिखते हैं इसी तरीके से लिखने की कोशिश करिएगा, ठीक है। और लास्ट चीज़ आती है ट्रांसक्रिप्शन की, ठीक है। तो ट्रांसक्रिप्शन के टाइम पे अगर आप साथ में गलतियां ठीक करते चलेंगे तो वो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो मुझे आपको बतानी थी डिक्टेशन से रिलेटेड कि आप कैसे लिखेंगे वहाँ पर और कैसे ट्रांसक्रिप्शन के दौरान क्या कुछ करना है।
और बाकी आपकी तैयारी पूरी होगी, ठीक है। और बाकी इसी तरीके के इंपॉर्टेंट हेल्प के लिए, अपडेट्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। और अगर आप MWB से जुड़ना चाहते हैं, ठीक है, तो आप जुड़ सकते हैं टेलीग्राम पर भी। चैनल के जो लिंक हैं वो डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं। इसके अलावा आपके डिक्टेशन भी, डिक्टेशन के भी अलग से चैनल हैं MWB के ही, ठीक है, तो उस पर फिक्स टाइम पे डिक्टेशन चल रहे हैं। आप अगर लिखना चाहते हैं तो इंग्लिश वाले सेवन पी एम एंड Hindi वाले नाइन फिफ्टीन, ठीक है। बाकी काफ़ी अलग अलग टाइम पे भी कभी कभी शेड्यूल हो जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much.